दोस्तों, काफ़ी सारे स्टूडेंट को bihar d.el.ed फॉर्म का बहुत ज़्यादा इंतज़ार था, जो 2024 का फिलअप होना था, 2024 से 26 सेशन का, और जनवरी में अप्लाई होना था इसका, और किसी कारणवश इसका जो है जनवरी में अप्लाई स्टार्ट नहीं हो पाया, जिसका मैंने एक वीडियो भी बनाया है जिसमें मैंने बताया था आपको कि यह फरवरी से स्टार्ट किया जाएगा, हो सकता है फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक से। तो हमारा जो है d.el.ed का फॉर्म जो है वो अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है ऑनलाइन एप्लीकेशन, ठीक है। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूं और आपको मैं बता रहा हूं सारा प्रोसीजर के बारे में, हालांकि अभी लिंक एक्टिव नहीं हुआ है और उम्मीद है कि लिंक बहुत जल्दी एक्टिव हो जाएगा, लेकिन जो फॉर्म का जो है स्टार्टिंग जो है अप्लाई स्टार्टिंग के लिए जो है मैसेज आ चुका है, जो कि इसका अप्लाई डेट दोस्तों आपका है वो 2 फरवरी 2024 से है, ठीक है। और इसका जो लास्ट डेट है, लास्ट डेट जो है वो है 5 फरवरी 2024। अब इसमें एज का जो लिमिट है कि वो कौन कितना एज का स्टूडेंट इसको फॉर्म फिलअप कर सकता है, तो मैं बता दूं आपको कि जो आपका 1 जनवरी 2024 तक आपका एज 17 ईयर्स कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। यदि कम है तो फिर आप फॉर्म को फिलअप नहीं कर सकते हैं। और एलिजिबिलिटी की बात करूं तो एलिजिबिलिटी इसका है मिनिमम टेंथ पास, या फिर आपका अपीयरिंग है अगर तो भी आप, अ, d.el.ed का फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अपियरिंग का मतलब ये हुआ कि यदि आपने इस बार ट्वेल्थ का एग्जाम दिया है और रिजल्ट नहीं आया है, ठीक है, तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अब बात करूँ डॉक्यूमेंट की, तो डॉक्यूमेंट जो है आपका इसमें लगने वाला है टेंथ का मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट, उसके बाद ट्वेल्थ का मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट, उसके बाद जो है आपकी मैं बात करूँ परसेंटेज रिक्वायर्ड की, तो परसेंटेज रिक्वायर्ड होने वाला है आपका जनरल E W S O B C को 50% मार्क्स होना चाहिए, और उसके बाद एस सी एस टी के लिए 45% मार्क्स होना चाहिए। आगे मैं बात करूँ तो फॉर्म का फ़ी क्या रखा गया है, तो जो फॉर्म का फ़ी है दोस्तों जनरल E W S O B C का नाइन सिक्सटी, नौ सौ साठ रुपये पे करना है आपको। ऑनलाइन पे कर सकते हैं आप, आ, नेट बैंकिंग से भी पे कर सकते हैं या फिर अपना, अ, यू पी आई से भी पे कर सकते हैं। और उसके बाद जो है S C S T candidate के लिए जो होगा वो सात सौ साठ रुपये होगा, सेवन सिक्सटी रुपीज़ आपका। और जहाँ तक मैं बात करूँ सिलेक्शन प्रोसेस का, तो सिलेक्शन का जो प्रोसेस होगा वो सबसे पहले आपको फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। फॉर्म अप्लाई करने के बाद एंट्रेंस एग्जाम देना होगा और एंट्रेंस एग्जाम के बाद आपका काउंसलिंग होगा, ओके। और सिलेबस की जहाँ तक मैं बात करूँ तो सिलेबस आपका जो है hindi का आपको 25 क्वेश्चन रहेगा और मैथ में आपको 25 क्वेश्चन रहेगा और जी के जी एस में 40 क्वेश्चन रहेगा और इंग्लिश में 20 क्वेश्चन रहेगा और रीजनिंग में 10 क्वेश्चन रहेगा आपका। ये टोटल जो है आपको मैं बता दूं कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 120 होगा, 120 क्वेश्चन होगा। जो टाइम आपको होगा वो 2.5 घंटे का टाइम मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद जो है आपको नो निगेटिव मार्किंग, आपका इसमें से कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं किया जाएगा। यानी कि यदि मान लिया जाए आपने कोई गलत आंसर दे दिया है, किसी भी क्वेश्चन का गलत आंसर दे दिया है, तो उसका आपका सही आंसर में जो मार्क्स आपको मिला है, जो नंबर आपको मिला है, उनमें से माइनस किसी भी प्रकार का कोई भी नंबर आपका माइनस नहीं होगा।
और उसके बाद जो है आफ्टर एंट्रेंस एग्जाम आपका क्या होने वाला है, जैसे आपने एंट्रेंस एग्जाम दे दिया है तो उसके बाद का जो आपको प्रोसीजर है वो है रिजल्ट पब्लिश। आपका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट पब्लिश होगा और रिजल्ट पब्लिश होने के बाद आपको गवर्नमेंट कॉलेज या private college according to percentage scored, आपका जो परसेंटेज आप स्कोर करेंगे, आपने जो एग्ज़ाम दिया होगा और आपको जो रिजल्ट आएगा उसमें जो परसेंटेज आपको आएगा उसी के अकॉर्डिंग आपको कॉलेज मिलेगा, या तो गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या तो प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। यदि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलता है तो दोस्तों मैं बता दूं कि आपको उसमें लिमिटेड सीट होता है और लिमिटेड सीट का मतलब है कि आपको हर प्रत्येक स्टूडेंट एग्जाम तो बहुत सारे स्टूडेंट देते हैं और पास भी करते हैं, तो सारे स्टूडेंट को गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलता है। गवर्नमेंट कॉलेज के लिए आपको 90% प्लस आपका मार्क्स होना चाहिए। देखिए इसका जो है कट ऑफ अलग-अलग भी हो सकता है, ठीक है। ये मैंने अप्रॉक्स बताया है कि 90% प्लस आपका मार्क्स गवर्नमेंट कॉलेज के लिए होना ही चाहिए। और पर, प्राइवेट कॉलेज की जहाँ तक बात करूँ तो मैक्सिमम सीट जो है इसमें रहता है, ठीक है। हालांकि प्राइवेट कॉलेज में भी लिमिटेड सीट ही होती है, ऐसा नहीं है, लेकिन आपको गवर्नमेंट कॉलेज के कंपेयर प्राइवेट कॉलेज में ज़्यादा से ज़्यादा सीट होता है। अप्रॉक्स मैं बता दूं आपको कि इसमें परसेंटेज की जो रिक्वायरमेंट होती है 35 टू 40% से एबव, कम से कम 35% भी रहेगा तो आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। और 35% से 40% से ऊपर आपका मार्क्स होना चाहिए प्राइवेट कॉलेज के लिए, ठीक है। और उसके बाद जो आपका एग्जाम का जो पैटर्न होता है, इसका ऑनलाइन एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा। और आपका मैं बता दूं सिलेबस के बारे में तो टेंथ बेस आपका जो मैथ का जो क्वेश्चन आएगा वो टेंथ बेस होगा। टेंथ क्लास का जो मैट्रिक के लिए जो आप जो तैयारी करते हैं उसी के बेस्ड में आपका एग्जाम होगा और ये जो सिलेबस होगा आपका उसी के बेस्ड पर होगा। और after D.el.ed you have to do CTET for become teacher. आपको जो है यदि टीचर बनना है तो d.el.ed करने के बाद आपको सीटेट क्वालिफाई भी करना होगा। सीटेट क्वालिफाई करने के बाद बीपीएससी का एग्जाम को भी आपको फेस करना पड़ेगा, उसके बाद आप फिर टीचर बन सकते हैं। ये था कंप्लीट प्रोसेस हमारे वीडियो में कि आपको d.el.ed के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, क्या एज की रिक्वायरमेंट है, क्या फ़ी आपको लगेगा, कितना परसेंटेज मार्क्स होना चाहिए। और यदि फिर भी कोई अगर कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं कमेंट में आपका प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। तो यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारा चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.